मित्रों, नमस्कार। आज की कहानी है रोशनी की बचत। एक बार प्रसिद्ध लेखक जॉन मुरे अपने लेखन में व्यस्त थे। तभी दो महिलाएँ जन कल्याण से संस्था के लिए उनसे चंदा मांगने आई। अपना लेखन कार्य बीच में छोड़ने के बाद जॉन मुरे ने वहाँ जल रही दो मोमबत्तियों में से एक को बुझा दिया। यह देखकर उनमें से एक महिला बुदबुदाई, यहाँ कुछ नहीं मिलने वाला। जॉन मुरे को जब उन महिलाओं के आने के उद्देश्य का पता चला तो उन्होंने खुशी खुशी से सौ डॉलर उन्हें दे दिए। अब महिलाओं के आश्चर्य का ठिकाना न रहा। उनमें से एक बोली, हमें तो आपसे एक पैसा भी पाने की उम्मीद नहीं थी, क्योंकि आपने हमारे आते ही एक मोमबत्ती बुझा दी थी। जॉन मुरे ने उत्तर दिया, अपनी इसी बचत की आदत के कारण ही मैं आपको सौ डॉलर देने में समर्थ हुआ हूँ। मेरे विचार से आपसे बातचीत करने के लिए एक मोमबत्ती का प्रकाश ही काफ़ी है। महिलाएँ बचत के महत्व को समझ चुकी थीं। तो मित्रों, इस कहानी का क्या सबक है? इस कहानी का सबक है, बचत करने और कंजूसी करने में फ़र्क है। हमें हमेशा सोच समझकर खर्च करना चाहिए, तभी हम अपने देश और समाज का भला कर सकते हैं। धन्यवाद। अभी हम आपसे विदा चाहते हैं, फिर एक नई कहानी के साथ आपके साथ होंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।